देख बोस तेरा की कंटेस्टेंट्स दिवोलीना भटाचार्या और शहनाज को और गिल के बीच चल रहा विवाद किसी भी तरह से थमने का नाम नहीं ले रहा आए दिन इन दोनों को लेकर कोई ना कोई नई खबर सामने आही जाती है हाल फिलाल भी कुछ ऐसा ही हुआ है दद्देवोलीना ने कुछी दिनों पहले कहा था कि उन्हें शहनाज और सिधात शुकला के बीच कोई खास केमिस्ट्री नजर नहीं आती ज सिधनाज का सौंग भुला दूंगा रिलीज हुआ और उनके फैंस को ये गाना काफी ज़्यादा पसंद आया वहीं एक बर फिर से देवोलीना ने शहनाज को लेकर कुछ ऐसा कह दिया है जो शायद सिधनाज के फैंस को अच्छा ना लगे देवोलीना ने खुलासा किया है कि शहनाज सबसे पहले घर के अंदर पारस की ओर एट्रैक्ट हुई थी शुरुवाती दिनों में उन्होंने पारस के साथ अपनी बॉंडिंग बनाने की कोशिश की लेकिन जब पारस ने उन्हें टाइम और अटेंशन नहीं दिया तो शहन आज ने सिध्धार्थ पर फोकस करना शुरू कर दिया मनोरंजन जगत से जुड़ी ताज़ातरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप तक पहुंचता रहे हमारा हर लेटिस्ट अब्रेट